नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's blog पर। दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपने कुछ प्लांट्स मैंने नर्सरी से लिए हैं वो शेयर करूंगा। साथ ही साथ मैंने कुछ प्लांटर्स लिए हैं वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। मैं हर बार जब नर्सरी के पास से गुजरता हूं तो ख़ुद को रोक नहीं पाता हूं। पहले तो मैंने सोच रखा होता है जब मैं कोई प्लांट लेके आता हूं कि अब अगली बार जाऊंगा तो कुछ नहीं लूँगा या फिर नर्सरी की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखूंगा। लेकिन जब उधर से होकर गुजरना होता है तो ऐसा लगता है कि चलो कुछ प्लांट ले लेते हैं, कुछ प्लांटर्स ले लेते हैं, पता नहीं फिर मौका मिले या ना मिले। तो ऐसे ही करते करते जो है यहाँ पर मैं जो है कुछ प्लांट्स ले आया हूँ और ज़्यादा मैंने प्लांटर्स लिए हैं क्योंकि ये तो हमेशा मेरे पास कम पड़े ही रहते हैं। मैंने 50 टेराकोटा पॉट लिए थे, लगभग सारे के सारे मेरे जो हैं वो भर चुके थे। एक बार मैंने 43 प्लास्टिक पॉट लिए थे, वो भी मेरे सारे के सारे कवर हो चुके हैं, कुछ भी बचा नहीं मेरे पास। तो मैंने ये 19 जो है 19 पार्ट पॉट लिए हैं, ये जो है आपके टेराकोटा, और ये सभी के सभी 8 इंच के हैं। मुझे ये हमारे यहाँ की नर्सरी में 45 रुपीज़ ईच पॉट पड़ा है और पता नहीं आप लोगों के यहाँ कितने का मिलता है। वैसे तो मैंने पिछले साल जो लिए थे ये सारे के सारे जो पीछे रखे हुए हैं ये मुझे 50 रुपीज़ ईच पॉट पड़े थे और ये जो है मुझे 45 में पड़ा है। इनफैक्ट इस बार जो है मुझे भी कुछ लगा, क्योंकि है क्या कि मैंने पिछली बार जो है टेराकोटा जो था वो 48 का एक लिया था, लेकिन 10 इंच का, लेकिन इस बार मुझे 8 इंच का पॉट जो है ये 45 रुपीज़ में पड़ा है। और ऐसे मैंने 19 गमले लिए हैं। और क्वालिटी की अगर बात करी जाए तो ऊपर से इसमें जो एक फिनिशिंग दी जाती है चिकनी वाली वो नहीं है, बाकी जो है ठीक ठाक है मटेरियल। गमला जो है वो इसकी जो मोटाई है, थिकनेस जो है वो भी ठीक ठाक है। नीचे से इसकी जो पेंदी है उसकी भी मोटाई ठीक ठाक है। दिक्कत तभी होती है जब यहाँ पेंदी वाली जो, वाला जो पोर्शन होता है जब वो बहुत पतला दे देते हैं नर्सरी वाले, मतलब जो लोग पॉट बनाते हैं। तो ये है जो है 8 इंच के प्लांटर्स, ये मुझे ईच 45 रुपीज़ में पड़े हैं। उसके बाद जो है जो प्लांट मैंने लिए हैं उनमें सबसे पहले है आपका ये लैंटाना। लैंटाना मेरे पास इसके पहले एक भी प्लांट नहीं था, क्योंकि मेरे यहाँ ये प्लांट जो है जो देसी वाला होता है, बिल्कुल जंगल सा उग जाता है, वो खूब आसपास दिखता है। तो मुझे लगा कि अगर मैं लेके आऊँगा तो गांव में सारे लोग बोलेंगे कि ये तो जंगल जैसा जो है अपने यहाँ ही उग रखा है, इसको क्यों लगा लिया। लेकिन मुझे इसके कलर बड़े प्यारे लगते हैं। जब ये गांव में उगता था ढेर सारे कलर्स में, तब भी मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद रहता था। तो ये रेड कलर मैंने इसका लिया है। मुझे लगता है कि जब इसके फ्लावर थोड़े पुराने हो जाते हैं तो इस तरीके से ऑरेंजेस सा शेड हो जाता है इनका।
हालाँकि वहाँ पर नर्सरी में येलो कलर भी था, लेकिन मैंने सोचा एक लिए चलते हैं, उसके बाद बाद में देखा जाएगा, क्योंकि पॉट की कमी भी तो फेस करनी होती है। उसके बाद मैंने पाँच प्लांट जो हैं आपके इसके लिए हैं, डॉग फ्लावर के। ये दो दो, चार और एक पाँच। मैं इसके पहले जब डॉग फ्लावर का मैंने चार प्लांट ऑलरेडी गार्डन के अंदर रखा है, जिसमें से तीन के सेम कलर निकल गए हैं, और इस बार भी शायद मैंने जो है सेम कलर ही बटोर लिया है। वैसे तो वो उसमें से तीन येलो हैं और एक ये वाला कलर था, लेकिन इस बार जो है ये शायद तीनों जो हैं, पांचों जो हैं वो सेम कलर के हैं। आई होप कि इसमें से एक आध जो है वो कुछ दूसरा कलर निकल जाए तो ज़्यादा ठीक है। और ये मुझे ईच ट्वेंटी रुपीज़ का पड़ा है, मतलब बीस रुपये का एक पड़ा हुआ है। ये पांच प्लांट मैंने इसके लिए। उसके बाद बात करी जाए, मैंने दूसरे जो प्लांट लिए हैं उनमें मैंने सेल्विया लिया है। देख के मैंने लिया है कि वाइट कलर निकल जाए तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन फिर भी अगर रेड भी निकलता है तो कोई बात नहीं, क्योंकि सेल्विया का मुझे जो है रेड कलर बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंने ऑलरेडी अपने गार्डन के अंदर पांच प्लांट रखे हुए हैं जो कि फ्लावरिंग कर रहे हैं, आप लोगों ने देखे होंगे मेरे वीडियोज़ में। लेकिन मैंने इस बार इस वजह से ले लिया क्योंकि आगे जब वो थोड़ा इस पर मतलब प्लांट ख़राब हो रहे होंगे तो ये अच्छे से ब्लूमिंग पर आ जाएंगे, तो गार्डन के अंदर खूबसूरती जो है वो बनी रहेगी। उसके बाद मैंने ये दो पेंजी और लिए हैं, ये भी मुझे ट्वेंटी ईच पड़ा हुआ है। और ये पेंजी जो मैंने लिए हैं, मेरे पास पेंजी के भी जो है वो पाँच से छः प्लांट हैं, लेकिन मैंने फिर से जो है दोबारा ये दो प्लांट ले लिए क्योंकि पेंजी भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। वैसे तो मैंने सीड भी लिए थे, लेकिन मैं सीड टाइम से लगा नहीं पाया इस बार। अगली बार से कोशिश करूँगा कि मैं अपने सीड टाइम से लगा लूँ। तो ये मैंने दो प्लांट पेंजी लिए हैं और ये सारे के सारे जितने ग्रो बैग में लगे प्लांट हैं ये ट्वेंटी रुपीज़ ईच पड़े हैं। आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग के यहाँ कितने में मिल जाते हैं। बात करी जाए अगर लैंटाना की, तो लैंटाना जो है ये मुझे सिक्सटी रुपीज़ का पड़ा है और हो सकता है आप लोग के यहाँ सस्ता पड़ जाए, सिक्स सिक्सटी या फोर्टी ऐसे पड़ा है, मुझे ठीक से याद भी नहीं आ रहा है। दोनों के बीच में थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ प्राइसिंग में, क्योंकि मैंने इकट्ठा सारे प्राइस जो हैं मतलब सारे प्लांट और प्लांटर्स की का पेमेंट जो है वो किया था, तो उसमें कुछ जो है मैंने वो किया था। तो मैंने इसका पूछा था तो प्राइस, लेकिन एग्जैक्ट मुझे क्लियर नहीं, क्योंकि उन्होंने जोड़ के बता दिया, बाद में मैंने ध्यान भी नहीं दिया। तो शायद फोर्टी का पड़ा है या सिक्सटी का। वहाँ पे आप अगर नर्सरी में अगर आसपास का कोई हो और जाए लेने तो वहाँ पर कंफर्म कर सकते हैं आप। तो ये हैं मेरे वो प्लांट जो मैंने नर्सरी से लिए हैं और प्लांटर्स। तो कैसे लगी मेरे प्लांट्स और प्लांटर्स की ये शॉपिंग और प्राइसिंग कैसी रही, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.